नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दोपहर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
राहुल गांधी का PM Modi से सवाल, कहा बाहर के देशों में वैक्सीन मिलना शुरू, भारत का नवंबर कब आएगा? जी हां, भारत में कोरोना महामारी का प्रकोप धीमा जरूर पड़ा है, लेकिन पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। कोविड 19 को लेकर कांग्रेस लगातार केंद्र सरकार पर हमला बोलती रही है। इसी बीच एक बार फिर राहुल गांधी ने मोदी सरकार से कोरोना महामारी के वैक्सीन को लेकर सवाल पूछा है। राहुल गांधी ने कहा कि बाहर के देशों में वैक्सीन मिलना शुरू हो गया है, भारत का नवंबर कब आएगा? राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि विश्व के 23 लाख लोगों को कोरोना वैक्सीन लग चुकी है। चीन, अमेरिका, ब्रिटेन और रूस ने वैक्सीनेशन का काम शुरू कर दिया है। इंडिया का नवंबर कब आएगा मोदी जी? नए साल की पूर्व संध्या पर राजस्थान में कोई जश्न नहीं। जी हां, राजस्थान में कोविड 19 मामलों की संख्या तीन लाख के पार पहुंच गई है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार ने नए साल के जश्न को धूमधाम से मनाने या आतिशबाजी पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है। अपने फेसबुक पेज पर एक संदेश में गहलोत ने सलाह दी कि दिवाली की तरह राज्य में लोगों को अपने घरों के अंदर रहकर कोविड 19 संक्रमण से खुद को बचाने के लिए अपने परिवार के सदस्यों के साथ नए साल का जश्न मनाना चाहिए। उन्होंने लिखा कि किसी के परिवार और आम लोगों के जीवन की रक्षा करना आवश्यक है। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में दिशा निर्देश जारी किए हैं, जिसमें कहा गया है कि राज्यों को बाजारों और सार्वजनिक स्थानों पर भीड़ की जांच करने और धार्मिक सामाजिक आयोजनों को यथासंभव नहीं करने के लिए कड़े कदम उठाने चाहिए। Kisan दिवस पर राजनाथ सिंह ने कहा, सरकार पूरी संवेदनशीलता से किसानों से कर रही है बात। मैं आशा करता हूं कि आंदोलन वे जल्द वापस लेंगे। जी हां, केंद्र सरकार द्वारा लगाए गए नए कृषि कानूनों को लेकर किसानों का विरोध प्रदर्शन राजधानी दिल्ली में जारी है। Kisan दिवस के मौके पर जहां किसानों की बैठक हो रही है, उसमें आगे की रणनीति पर चर्चा होनी है। इसके साथ ही किसानों का कहना है कि आंदोलन अब तेज हो गया है। इसी बीच केंद्र की तरफ से बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने Kisan दिवस के मौके पर कहा कि सरकार पूरी संवेदनशीलता से किसानों से बात कर रही है। मैं आशा करता हूं कि आंदोलन वे जल्द ही वापस लेंगे। राजनाथ सिंह ने कहा कि Kisan दिवस पर मैं देश के सभी अन्नदाताओं का अभिनंदन करता हूं। उन्होंने देश को खाद्य सुरक्षा का कवच प्रदान किया है। कृषि कानूनों को लेकर कुछ Kisan आंदोलनरत हैं, सरकार उनसे पूरी संवेदनशीलता के साथ बातचीत कर रही है। मैं आशा करता हूं कि वे जल्द ही अपने आंदोलन को वापस ले लेंगे।
सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा, Kisan दिवस पर उत्सव मनाने के बजाय प्रदर्शन करने को मजबूर हैं Kisan. जी हां, समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि देश के इतिहास में एक ऐसा Kisan दिवस आया है जब देश का कृषक उत्सव मनाने की जगह सड़कों पर संघर्ष करने को मजबूर है। अखिलेश यादव ने एक ट्वीट करते हुए पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह की जयंती पर उन्हें नमन किया। अखिलेश ने नए कृषि कानूनों के खिलाफ जारी किसानों के प्रदर्शन की तरफ इशारा किया और चरण सिंह की जयंती पर मनाए जाने वाले Kisan दिवस का जिक्र करते हुए ट्वीट में कहा कि आज भाजपा के राज में देश के इतिहास में एक ऐसा Kisan दिवस आया है जब उत्सव के स्थान पर देश का Kisan सड़कों पर संघर्ष करने पर मजबूर है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री ने Kisan दिवस हैशटैग से हिंदी में किए गए ट्वीट में कहा कि भाजपा किसानों का अपमान करना छोड़े, क्योंकि देश का Kisan भारत का है मान। किसानों के आंदोलन को लेकर कांग्रेस का केंद्र सरकार पर निशाना, कहा देश का अन्नदाता सड़क पर अपने हक की लड़ाई लड़ रहा है, तानाशाही सल्तनत आवाज को अनसुना कर रही है। जी हां, कृषि बिल के खिलाफ किसानों का विरोध प्रदर्शन जारी है। केंद्र और किसानों के साथ कई दौर की बातचीत के बाद भी मामले का हल नहीं निकल सका है। वैसे आज Kisan दिवस है, वही कारण है कि Kisan संगठनों ने आंदोलन को तेज करने की घोषणा की है। तो दूसरी तरफ कांग्रेस लगातार कृषि बिल को लेकर मोदी सरकार पर हमलावर है। इसी बीच कांग्रेस ने एक बार फिर केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। कांग्रेस ने कहा कि देश का अन्नदाता सड़क पर अपने हक की लड़ाई लड़ रहा है, तानाशाही सल्तनत आवाज को अनसुना कर रही है। कांग्रेस ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से ट्वीट करते हुए लिखा कि देश का अन्नदाता सड़क पर संघर्षरत है, अपने हक की लड़ाई लड़ रहा है। तानाशाही सल्तनत अन्नदाता की आवाज़ को अनसुना कर रही है। Kisan दिवस पर अन्नदाता की शक्ति और संघर्ष को सलाम।